हेलो हाय नमस्ते, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ बहुत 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 ही बढ़िया हो गए। और हम लोग जा रहे हैं सूरत की सैर पर। तो आप लोग ने देख रहे हो वो है सिविल वाला ब्रिज, जहाँ पर बहुत ही अच्छे से पुल को बनाया गया है। और, और जिस सूरत को ब्रिज ऑफ सिटी कहते हैं तो यहीं की यही तो शान है। और आप देख सकते हो यहाँ पर एक सर्कल है, यहाँ पर मसाल जलती रहती है पर इस टाइम में नहीं है। ये बहुत ही प्यारा सा नज़ारा रहता है। और हम लोग आगे बढ़ते हैं और जाते हैं सूरत की सबसे हाई फाई और वाली जगहों से। और याद रखना कि ये जो है ये मेरा long drive का वीडियो है और इसमें हम कहीं पर भी नहीं ठहरते। और ये जो आप देख रहे हो ये मार्केट है जहाँ पर आपको बहुत सारे अलग-अलग वैरायटी के रीज़नेबल रेट में कपड़े मिल जाएंगे। और शाम के टाइम में यहाँ पर बहुत ही बड़ा मार्केट लगता है। और आप देख सकते हो ये बोर्ड आ चुका है, जिसको भी हजीरा जाना है, रांदर जाना है उसके लिए चौक के लिए भी यहाँ से ही जा सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे रास्ते हैं पर हम लोग जा रहे हैं वेसू साइड, तो वहाँ से कैसे जा सकते हैं तो मैं आज आपको पूरा रूट दिखाऊंगी कि यहाँ पर क्या-क्या होता है और कैसे-कैसे होता है। तो हम लोग थोड़ी देर में athwa gate सर्कल की ओर पहुँच जाते हैं। और यहाँ का जो पुल है यहाँ पर बहुत सारी ग्रीनरी है और यहाँ की सन ऑल टाइम खड़ा रहता है एरोप्लेन, जो कि अब कोरोना वैक्सीन को लिए हुए है। और ये बहुत ही अच्छा लगता है जब भी देखने को मिलता है तो, क्योंकि यहाँ से एयरपोर्ट पास पड़ता है तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये सर्कल बनाया हुआ है। यहाँ पर बहुत ध्यान रखिएगा, बिना हेलमेट के इस रोड पर गलती से भी मत जाइएगा, वरना आपको भुगतान करना पड़ सकता है दंड का, क्योंकि यहाँ पर ऑलवेज पुलिस खड़ी रहती है। और हम लोग निकल पड़े हैं आगे की ओर। आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी चौपाटी, जहाँ पर बहुत ही अच्छा सा गार्डन है। और फर्स्ट टाइम कोल्ड वाली जो पानी पूरी होती है वो मैंने यहीं पर ट्राई की थी। और ये बहुत ही अच्छा गार्डन है, बहुत फेमस था पहले, अभी तो बहुत सारे गार्डन और भी बन चुके हैं। और हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं। और ये टोटली पुलिस के अकॉर्डिंग ही एरिया होगा। यहाँ पर बहुत सारे पुलिस स्टेशन है अलग-अलग टाइप से। और यहाँ पर एक महादेव का मंदिर भी है, तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और इसी रोड पर हाई कोर्ट भी आई है, बहुत सारी चीज़ें जो भी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग होती है वो सारी चीज़ें इसी रोड पर है। और पुलिस स्टेशन की तो पूछो ही मत, हर रूलर है, सभी की यहाँ पर ऑफिसें आई हुई है। तो जिनको भी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग काम हो तो ये लोग यहाँ पर आ सकते हैं। और ये जो आप ब्रिज देख रहे हो वो है cable bridge, जो कि यहाँ से स्टार्ट होता है।
और अडाजन पाल में जाके होता है। और ये आप देख सकते हो यहाँ से वो टर्न हो जाता है। और ये आपको मैं ये दिखा रही हूँ, ये वाला जो आगे का पोर्शन है वो गिर चुका था, इसके चलते ये ब्रिज जल्दी नहीं बन पाया था, वरना ये बहुत ही जल्दी स्टार्ट होता ये जो है वो। पर अभी ये चल रहा है और बहुत ही अच्छी कंडीशन में है और आप देख सकते हो इसकी डिज़ाइनिंग कैसी है। ये बहुत ही अच्छा लगता है और ये बहुत ही लंबा था। अभी तो दूसरा एक ब्रिज भी बन चुका है, पर उससे पहले ये बहुत ही लंबा ब्रिज था। तो हम लोग बढ़ रहे हैं आगे की ओर और, और आगे जाते हुए मुझे एक ही गाना याद आ रहा है, long drive पे चल चल, long drive पे चल चल। तो हम लोग बढ़ रहे हैं बहुत ही तेज़ी से आगे की ओर। तो चलिए चलते हैं और मैं दिखाती हूँ आज हॉरर वाला भूत बंगला। सूरत में बहुत ही तीन चार चीज़ें हॉरर है, तो उसी में से एक ही है भूत बंगला। तो दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि अभी देखने को मिलेगा most horror place in Surat. तो दिल थाम लीजिएगा और आपको अभी देखने को मिलेगा। अरे ये चुड़ैल दिख गई ना, चुड़ैल नहीं ये मैं ही हूँ। और मैं आपको दिखा देती हूँ कि वो कौन सी जगह है। और मैं पूरी डाकू बनी हुई हूँ क्योंकि आप जानते हो कि कोरोना के अकॉर्डिंग। तो आपको ये जो दिख रहा है मेरे पीछे वो वाला बिल्डिंग, और वहाँ पर बरसों से कोई भी नहीं रहता। ये इतने सिटी एरिया में है फिर भी वहाँ पर कोई भी नहीं रहता। ये पूरा का पूरा जो बंगला है वो खाली है और रात को वहाँ पर किसी को भी टिकने नहीं देते, ऐसा बोलते हैं। और दूसरी भी एक बिल्डिंग है जो भी खाली की खाली है। तो मैं थोड़ी सी कंफ्यूज थी कि वो है या ये है, पर वो पास पास में ही ये दोनों ही बिल्डिंग्स। और हम लोग आगे बढ़ जाते हैं वहाँ से। तो हम लोग ब्रिज उतर चुके हैं और इतने में ही बहुत सारी ऐसी जगह है पर जहाँ पर बहुत सारी खाने की चीज़ें मिलती है। और यहाँ पर एक फ़ेमस चीज़ जानी लोचो है, वो भी बहुत फेमस है, उसकी बहुत सारी सूरत में ब्रांच है और यहाँ पर भी एक उसकी ब्रांच है। और हम लोग पहुँच चुके हैं हाईवे में चलते चलते चलते। वैसे तो ये जो रोड है वो Dumas तक जाता है और हम लोग भी वहीं तक जा रहे हैं क्योंकि मेरी long drive भी हो जाती है और आपके साथ शेयरिंग भी। तो मैंने ये वाला वीडियो शूट कर लिया। मैं चाहती थी कि इसको Dumas वाले ब्लॉग में ही डालूँ, पर वीडियो इतना लंबा हो जाता था कि पूछो ही मत। ये चलते ये वाली मैंने long drive की बना दी और आपके साथ भी शेयर कर दी। जिन जिन लोगों ने नहीं देखा वो लोग भी देख ले। और ये जो है नंबर वन है हमारा सूरत, तो यहाँ पर बहुत सारे बजट लगाए हुए हैं। और ये टाइगर, तो टाइगर भी है और उसी के एग्जैक्ट सामने है लेक्यू गार्डन, जहाँ पर बहुत सारे कपल्स लोग देखने को मिलते हैं। पर इस टाइम में नो कपल्स नो अलाउड, तो यहाँ पर कोई भी नहीं था।
और बाकी बहुत सारे लोग यहाँ पर बैठने को मिलते हैं। ये जो पूरी आपको लाइन दिख रही है वहाँ पर। और हम लोग और भी आगे बढ़ जाते हैं और यहाँ से मॉल्स वगैरह जो है स्टार्ट हो जाते हैं। और ये जो रोड है स्पेसिफिकली यहाँ पर बहुत ज़्यादा मॉल है। तो सबसे पहला मॉल आता है iskcon mall और इसी के सामने आती है राजहंस मल्टीप्लेक्स, जिसमें मेरी फ़र्स्ट मूवी मैंने कोई मिल गया देखा था। तो तब से मैं थिएटर्स में मूवी देखने का शुरू हुई थी। और उसी के एग्जैक्ट सामने है iskcon mall, तो वहाँ पर भी बहुत ही बड़ा ये मॉल है। पर इससे भी बड़ा और एक मॉल है, मैं आपको वो भी दिखाऊंगी। तो हम लोग बढ़ते हैं आगे की ओर। ये ट्रेन चली, बाय बाय। और हम लोग भी जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी बढ़ते हैं आगे की ओर। और आप लोग को भी मैं दिखाती चलती हूँ कि क्या क्या आ रहा है इस रूट पर, क्योंकि ये रूट है ये बहुत ही फेमस है। और आप देख सकते हो कि यहाँ पर आगे पीछे की ओर बहुत ही ज़्यादा स्पेस है। तो शाम के टाइम यहाँ पर परोठे वाले बहुत ही अच्छे परोठे वाले, जो कि आपने बहुत सारे वीडियोस में भी देखा होगा, तो वो लोग होते हैं। साथ साथ में फ्रैंकी फ्रेंच फ्राइज़ वाले भी होते हैं। और ये आ चुका है बिग बाज़ार, जहाँ से मैंने बहुत सारी शॉपिंग की हुई है, पर अभी जाना पॉसिबल नहीं हो रहा है। पर मैं बहुत ही ज़्यादा शॉपिंग में यहाँ से करती थी। हम स्पेशली आते थे, हम लोग जहाँ रहते थे वहाँ से यहाँ तक शॉपिंग करने के लिए। और उसके बाद यहाँ पर मर्सिडीज़ वगैरह का शोरूम है और बहुत सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर है Domino's, कहाँ गया, नहीं है, आ गया आ गया। तो यहाँ पर है Domino's, CCD, पिज़्ज़ा हट, ये सारे जो है यहाँ पर लाइन में है, बर्गर किंग वगैरह। तो जो जो लोग भी खाना चाहते हैं, जो लोग सूरत में नए हैं, तो ये ब्लॉग देखेंगे तो उनको आइडिया आ जाएगा कि उनको कहाँ पर जाना है, कौन से रास्ते से जाना है। तो हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं और हमें मिलता है Rahul Raj mall, जो कि बहुत ही पहला मॉल बना था और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। तो यहाँ पर भी पानी पूरी, फ्रैंकी है, वो सारी चीज़ें जो फास्ट फूड की है वो यहाँ पर मिलती रहती है। और उसके बाद हम पहुँच जाते हैं central mall, जहाँ पर KFC है और उसी के ठीक सामने वैलेंटाइन है जिसमें मैकडी है। तो जो भी KFC और मैकडी के दीवाने हैं वो वहाँ पर जा सकते हैं। तो central mall भी बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। और उसके बाद आती है थोड़ी सी स्पेस वाला एरिया, जहाँ पर मैं थोड़ी सी ऐसा फील कर रही हूँ कि मैं कोई गेम खेल रही हूँ और मैं इसी तरह से कैमरे को भी गेम खिला रही हूँ। तो ऐसा करते हुए मैं अपने मोबाइल को भी मूव ऑन कर रही हूँ। और ये जो आप रास्ता देख रही हो, यहाँ पर सुबह के वॉक के टाइम बहुत सारे लोग वॉक के लिए आते हैं और संडे को तो यहाँ पर बहुत सारे लोग फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करने को आते रहते हैं। और यहाँ पर डॉग्स वगैरह भी आपको बहुत सारे मिलेंगे। ये वाला एरिया बहुत ही फेमस है साइकिलिंग और वॉक के लिए, तो यहाँ पर हर तरह की पब्लिक आती जाती रहती है। और संडे को तो बहुत ही सारा मेला सा लगता है, पर अभी कोरोना के अकॉर्डिंग सब कुछ बंद है। और हम आ चुके हैं सबसे बड़े और लास्ट वाले मॉल वीआर पर। तो ये आप देख सकते हो vr mall, यहाँ का व्यू इतना अच्छा है कि आप पूछो ही मत। और आप लोग बोलोगे तो मैं सारे मॉल्स के सेपरेटली ब्लॉग्स बनाऊंगी और कभी जाना हुआ तो मैं बना ही लूँगी, उसमें तो आपको बोलना नहीं पड़ेगा। तब जाके दिखाऊंगी कि वीआर का मैं कौन से नज़ारे की बात कर रही थी। और हम लोग और भी आगे बढ़ते हैं क्योंकि हम लोग जा रहे हैं Dumas तक, तो उसमें लास्ट एंड में करूँगी एयरपोर्ट का, तो मैं आपको वहीं तक लेके जा रही हूँ। और अभी थोड़ा सा ही बाकी है। और देख सकते हो ये नाव के आकार की ये होटल है या क्या है मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, पर इसका लुक बहुत ही अच्छा और मेरे फ़ोटोज़ में भी आपको देखने को मिलेगा। फ़ोटोज़ देखने के लिए आपको मेरा इंस्टाग्राम आईडी चेक करना पड़ेगा, dharti_086 patel। तो हम लोग बढ़ते हैं आगे की ओर एयरपोर्ट में। बात मैं आपको बता दूं कि सूरत में आप रास्ते से आओगे तो आपको बस स्टॉप और रेलवे से आओगे तो रेलवे स्टॉप दोनों ही पास में है, पर एयरपोर्ट बहुत ही दूर है, 26 या 30 किलोमीटर के अकॉर्डिंग होगा ये जो एयरपोर्ट है सूरत का वो। और आप जब भी आओ तो इस चीज़ का ख़ास करके ध्यान रखो कि आप पहले से ही कैब वगैरह बुक करवा दो, क्योंकि यहाँ पर कैब की फैसिलिटी अच्छी है तो आपको वो मिल जाएगी, वरना आपको बहुत टाइम तक वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर व्हीकल्स, बस, रिक्शा वगैरह बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं, तो उसका भी आपको ध्यान रखें क्योंकि आपको सिटी में आना होगा तो ये थोड़ा आपको दिक्कत हो जाएगा। और आपके पास प्राइवेट व्हीकल हो तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। और यहाँ पर बस भी बहुत कम दिखती है पर चलता है। और ये आ चुका है यहाँ का एयरपोर्ट, जो कि यहाँ के बहुत ही शानदार तरीके से बनाया गया है। और मैं सच बात बताऊँ आपको, अभी तक मैं विमान में नहीं बैठी हूँ, तो कोई मुझे बुलाना चाहे बिठाना चाहे तो बिठा लेना, मैं मना नहीं करूँगी। और I hope आज की ये वाली वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। वैसे तो ये long drive थी, आपको ये ड्राइव वाला वीडियो पसंद आया होगा तो बता देना, तो मैं आगे भी ऐसे वीडियो बनाऊंगी। और वीडियो को लाइक से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।